गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे Computer Memory के बारे में। मैं Mohit Luthra आज आप लोगों को Computer Memory टॉपिक बहुत आसान तरीके से समझाने वाला हूँ। कुछ मज़ेदार मैंने यहाँ पर टॉपिक्स चूज़ किए हैं जो काफ़ी यूज़फुल भी है हमारे समझने के लिए और काफ़ी इंटरेस्टेड भी हैं। कई बच्चों को Computer Memory में काफ़ी कन्फ्यूज़न रहती है, तो आज की video को देखने के बाद आपको Computer Memory से रिलेटेड कोई भी कन्फ्यूज़न नहीं रहेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का video Computer Memory का। तो देखिए, Computer Memory का यहाँ पे मैंने एक डायग्राम दे रखा है, यहाँ पे एक ह्यूमन बींग्स का माइंड दिखा रखा है और बाकी Computer की कुछ Memory से रिलेटेड जो चीज़ें हैं जैसे RAM है, यहाँ पर हार्ड डिस्क है, इसको बताया गया। तो इस पिक्चर को देख के समझ में आ रहा होगा कि हमारा जो माइंड है और जो कुछ Computer की Memory है लगभग सिमिलर होती है, एक जैसी होती है कहीं कहीं पर, और कहीं जगहों पर वो अंतर आ जाता है, डिफरेंस आ जाता है उनमें। तो आज के हम देखेंगे video में कि Computer Memory क्या है, हम कैसे इसको यूज़ में ले सकते हैं। तो देखते हैं नेक्स्ट स्क्रीन, हम इसको देखते हैं। तो इसमें देखिए दे रखा है Computer Memory क्या है। तो it is a technique to store data physically in computer, यानी Computer में अगर आप कोई डेटा फिजिकली स्टोर करते हैं तो उसके लिए जिस टेक्निक का आप यूज़ करते हैं, जिस तरीके का आप यूज़ करते हैं, उसी को हम कहते हैं Computer Memory. तो Computer Memory क्या है, एक टेक्निक है, एक तरीका है जिससे हम Computer के अंदर डेटा स्टोर कर सकते हैं। तो डेटा हमारा स्टोर करना ही क्या कहलाएगा, मैं Computer की Memory कहलाएगा, क्योंकि हमारा जो डेटा है वो कहाँ स्टोर होता है, वो स्टोर होता है फिजिकली Computer में स्टोर होता है। फिजिकली का मतलब वो वास्तव में डेटा हमारा स्टोर होता है। जो भी आपके Computer में स्टोरेज डिवाइस है, सामान्यतः Computer में हार्ड डिस्क जो होती है वो स्टोरेज डिवाइस होती है, और अगर आप अपना डेटा हार्ड डिस्क में स्टोर करते हैं तो वो फिजिकली Memory है। तो फिजिकली Memory के अंदर आप अपना डेटा स्टोर कर रहे हैं तो स्टोर करने का जो तरीका होगा वो जो आपकी जो टेक्निक है उसको हम कहते हैं Computer Memory. आप अपना डेटा Memory के अंदर, चाहे वो आपकी RAM Memory हो, ROM Memory हो या कुछ अदर चिप हो, उसमें भी आप स्टोर कर सकते हैं। तो ये हमने देखा कि Computer Memory क्या है, क्या है ये एक ऐसा तरीका है, एक टेक्निक है जिससे हम Computer में डेटा स्टोर कर सकते हैं। तो there are many ways to store data in a computer like RAM, ROM, hard disk, pen drive. तो बहुत सारे तरीके हैं Computer में डेटा को स्टोर करने के। हम RAM में स्टोर कर सकते हैं डेटा, ROM में स्टोर कर सकते हैं, हार्ड डिस्क में स्टोर कर सकते हैं, या फिर आज का पेन ड्राइव का यूज़ काफ़ी हो रहा है, पेन ड्राइव में भी हम इस डेटा को स्टोर कर सकते हैं। अब हम आगे देख लेते हैं टाइप ऑफ Memory. भाई हमने देख लिया कि Memory क्या होती है। Memory का मतलब ऐसा तरीका है, एक टेक्निक है जिससे Computer हमारी कुछ जानकारी स्टोर हो जाए। जैसे हम अपने माइंड में कोई चीज़ याद रख लेते हैं, ऐसे Computer की Memory में अगर आप कुछ स्टोर कर लेते हैं तो वो Computer को याद रहती है। अब कितने उसके तरीके हैं, कितने टाइप्स हैं Memory के, तो वो आप आज हम इस video में देखेंगे। तो यहाँ पर देखिए डायग्राम में दे रखा है कि Computer की Memory टू टाइप्स है, एक है आपकी Primary Memory और दूसरी है सेकेंडरी Memory.
तो Primary Memory जो है ये Computer की मुख्य Memory होती है, मेन Memory होती है। जब आप Computer को परचेज करते हैं, खरीदते हैं, तो उसमें कुछ Memory ऑलरेडी होती है, तो उस Memory को ही Primary Memory कहते हैं, या इसे हम मुख्य Memory भी कहते हैं, जो Computer के अंदर बिल्ड इन होती है। तो उसकी टाइप अगर हम देखें तो मोस्टली Computer की जो Memory होती है वो दो चिप में स्टोर होती है। एक हम कह सकते हैं RAM और दूसरी होती है ROM. ये दोनों ही आपकी Primary Memory या Computer की जो मुख्य Memory है उसके पार्ट हैं। RAM का मतलब रैंडम एक्सेस Memory और ROM का मतलब रीड ओनली Memory. इसके बारे में हम आगे थोड़ा सा और आगे चलते हैं, फिर पढ़ेंगे इसके बारे में कुछ डिटेल से। सेकेंडरी Memory अगर हम देखें तो सेकेंडरी Memory जो है वो सामान्यतः Computer के साथ नहीं आती है, आपको अलग से परचेज करनी पड़ती है और सीपीयू में अलग से लगाई जाती है। तो वो सेकेंडरी Memory है, जैसे कि आपकी हार्ड डिस्क है, फ्लॉपी डिस्क है, डीवीडी है, पेन ड्राइव है, इनको आप बाद में Computer में अटैच करते हैं अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग कि आपको कम डेटा स्टोर करना है, ज़्यादा डेटा स्टोर करना है, ये Computer में बाद में लगाई जाती हैं, इसीलिए इन्हें सेकेंडरी Memory कहा जाता है। Primary Memory अगर Computer में नहीं होगी तो आपका Computer स्टार्ट ही नहीं होगा। ये Computer के स्टार्ट होने के लिए, ऑन होने के लिए बहुत ज़रूरी है, जबकि सेकेंडरी Memory के बिना भी आप Computer को चला सकते हैं, लेकिन बस उसमें डेटा आप स्टोर नहीं कर सकते। अगर आप चाह रहे हैं आपको अतिरिक्त डेटा स्टोर करना है तो आपको Computer में सेकेंडरी Memory का यूज़ करना पड़ेगा। तो यहाँ पे हमने देखा कि Memory क्या है, एक ऐसा तरीका है जिससे हम Computer में डेटा स्टोर कर सकते हैं। उसके टू टाइप्स हैं, एक है Primary Memory और दूसरा है सेकेंडरी Memory. Primary Memory के भी टू टाइप्स हैं, एक है RAM और दूसरा ROM. अब हम इसमें देख लेते हैं पहले ROM के बारे में। ROM का पूरा नाम है रीड ओनली Memory. मैंने यहाँ पर डायग्राम में दे रखा है कि इस तरह की एक चिप होती है मदरबोर्ड पर, जो सीपीयू है सीपीयू पे प्लास्टिक का बोर्ड लगा रहता है जिसको हम मदरबोर्ड कहते हैं। इसके बारे में मैंने आपको पिछले video में बताया है काफ़ी अच्छा डिटेल से। तो उसमें मैंने आपको बताया मदरबोर्ड पे एक चिप लगी रहती है और उस चिप को हम कहते हैं ROM. ये बहुत छोटी सी चिप होती है ब्लैक कलर की, रीड ओनली Memory. और जब हम Computer को खरीदते हैं तो मैन्युफैक्चर कंपनी इस चिप के अंदर कुछ इन्फॉर्मेशन फीड कर देती है, जैसे कि कौन सी कंपनी का वो प्रोडक्ट है, सीपीयू कौन सी कंपनी ने बनाया है, उसको मैन्युफैक्चरिंग डेट क्या है, कौन सा वर्जन उसका यूज़ कर रहे हैं। तो ये सारी जानकारी है ROM के अंदर फीड रहती है और आप उसको सिर्फ देख सकते हैं, उसमें चेंजेस नहीं कर सकते। इसीलिए इसको रीड ओनली Memory कहते हैं, क्योंकि इसमें जो भी डेटा होता है सिर्फ आप उसको पढ़ सकते हैं। तो रीड ओनली Memory का मतलब है कि जो भी मैन्युफैक्चर कंपनी है जिसने चिप को बनाया है या वो सिस्टम तैयार किया है, वो कुछ बेसिक प्रोग्राम इस Memory के अंदर डाल देती है जिसको सिर्फ आप देख सकते हैं, उसमें चेंजेस नहीं कर सकते, तो उसे हम कहते हैं रीड ओनली Memory ROM. इसके अलावा Computer में आपने देखा होगा कि मान लीजिए आपके पास एक सिस्टम है और आपने इसको बिल्कुल बंद करके कहीं पे पैक करके रख दिया और उसको दो साल बाद, तीन साल बाद आप उसको ऑन करते हैं तो उसको ऑटोमेटिकली इसमें डेट और टाइम आपको बिल्कुल सही मिलेगा। और जब Computer आपका ऑफ था तो उस समय डेट और टाइम कैसे अपने आप अपडेट होते रहे, तो ये एक सोचने वाली बात है। तो देखिए डेट और टाइम से रिलेटेड प्रोग्राम जो होता है वो इसी Memory के अंदर फीड इंस्टॉल होता है और मदरबोर्ड पे जहाँ पे ये ROM Memory लगी रहती है, एक छोटी सी गोल Memory लगी रहती, बैटरी लगी रहती है जिसको हम लिथियम बैटरी कहते हैं। इस बैटरी से इसको पावर मिलती रहती है और इस पावर के कारण ये जो ROM है Computer के बंद होने के बाद भी काम करती रहती है और उसी के कारण डेट और टाइम है वो आपका चलता रहता है। तो हमें ध्यान रखना है कि इसका एक तो पूरा नाम याद रखना है, पूरा नाम है रीड ओनली Memory, जो कि एक ऐसी Memory होती है जिसके अंदर जो प्रोग्राम है आप उसको सिर्फ देख सकते हैं, उसमें करेक्शन सामान्यतः नहीं कर सकते। तो ये Primary Memory का ही एक पार्ट है। इसके बाद सेकंड जो है आपका RAM, रैंडम एक्सेस Memory. कई बार आपका Computer स्लो चल रहा होता है तो आप कहते हैं भाई मेरे Computer की RAM कम है, आप चाहते हैं कि आपकी Computer की स्पीड अच्छी आए तो आप उसके अंदर RAM को बढ़वा सकते हैं। सामान्यतः two G B, four G B या एट जी बी या सिक्सटीन जी बी की भी RAM आती है, इसको आप यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए RAM का जो पूरा नाम है रैंडम एक्सेस Memory. तो ये एक तरह की टेम्प्रेरी Memory होती है। जैसे ही आप Computer को ऑन करते हैं इसके अंदर डेटा फीड होना स्टार्ट हो जाता है और जैसे ही Computer को आप ऑफ करते हैं इसके अंदर का जो भी डेटा होता है वो सारा का सारा डेटा इसमें ख़त्म हो जाता है। तो इसीलिए इसको हम वोलाटाइल Memory भी कहते हैं, यानी टेम्प्रेरी Memory है, अस्थायी Memory है। Computer के ऑन होते ही डेटा फीड होगा और ऑफ होते ही डेटा और इसमें से हट जाएगा। तो ये मैंने आपको बताया रैंडम एक्सेस Memory. तो RAM और ROM दोनों ही Memory जो है वो इसकी Primary Memory के ही पार्ट है। एक बार वापस चलते हैं हम और यहाँ पे हम देख लेते हैं कि मैंने आपको बताया Primary Memory के टू टाइप्स हैं, RAM और ROM. तो यहाँ पे देखो इसके ROM के और भी टाइप बताए हुए हैं। तो ये जो टाइप है सामान्यतः अलग अलग जगहों पर अलग अलग टेक्निक के हिसाब से यूज़ में होते हैं। कोई ज़रूरी नहीं है कि सीपीयू के आपके सीपीयू के अंदर ही मिलेंगे आपको। जैसे पी ROM जो है ये प्रोग्रामेबल रीड ओनली Memory होती है, यानी एक चिप होती है जिसमें आप प्रोग्राम बना के फीड कर देते हैं, फिर उसमें आप करेक्शन नहीं कर सकते और उस चिप में जो प्रोग्राम बनाया है उसके अकॉर्डिंग ही वो सारा प्रोग्राम जो है आपका चलता है। इसका सामान्यतः यूज़ होता है छोटे खिलौनों में। आपने देखा होगा छोटे छोटे बच्चों के खिलौने आते हैं, नकली मोबाइल्स आते हैं जिसे वन दबाते हैं तो अलग ट्यून आती है, टू दबाएंगे अलग ट्यून आएगी। तो वो जो खिलौने होते हैं जिसमें फिक्स ट्यून्स होती हैं, साउंड्स होती हैं या छोटे छोटे प्रोग्राम ऑलरेडी इंस्टॉल होते हैं, तो वो जो चिप होती है वो आपकी पी ROM कहलाती है, यानी प्रोग्रामेबल रीड ओनली Memory.
इसके अलावा एक अलग टाइप्स की और Memory आती है जिसको हम कहते हैं E P ROM, erasable programmable read only memory. तो इस चिप में भी क्या होता है, प्रोग्राम को हम स्टोर कर लेते हैं। अब वो जो प्रोग्राम आपने एक बार स्टोर कर दिया, आप उसमें बाद में चेंजेस भी कर सकते हैं। इसके लिए अल्ट्रावायलेट किरणों का यूज़ किया जाता है, पराबैंगनी जो किरणें होती हैं उनका यूज़ करके इसके अंदर जो प्रोग्राम होता है उसको रीराइट किया जा सकता है। यानी एक बार आपने प्रोग्राम डाल दिया, उसको दोबारा से इरेज करके नए सिरे से आप उसमें डेटा फीड कर सकते हैं। सामान्यतः इसका यूज़ जो है वो इलेक्ट्रॉनिक डिपार्टमेंट के द्वारा किया जाता है या रिसर्च लैबोरेटरी जहाँ पर वो एक्सपेरिमेंट करते हैं कि जो प्रोग्राम को फाइनली लुक देने से पहले इसके अंदर प्रोग्राम डालते हैं और टेस्टिंग करते हैं, प्रोग्राम गलत होता है तो दोबारा डाल देते हैं। तो ये आपका ई पी ROM हो गया, erasable programmable read only memory. और तीसरा जो टाइप है इसका E P, E E P ROM है, electrical erasable programmable read only memory. तो इसका यूज़ है, जैसे इसका एग्जांपल बताता हूँ आप समझ जाएंगे। जो आपकी पेन ड्राइव है वो आपकी इसी तरह की ROM, इसी तरह की ROM होती है। उसमें बिजली के संकेतों के द्वारा आप कोई भी डेटा को लिख सकते हैं और उसको मिटा सकते हैं। जब आप कॉपी या पेस्ट करते हैं तो वो आपकी जो पेन ड्राइव है उसमें डेटा आपका स्टोर हो जाता है, और जब फॉर्मेट करते हैं या डिलीट करते हैं तो इलेक्ट्रिकली सिग्नल के द्वारा, डिजिटल टेक्निक के द्वारा उसके अंदर का सारा डेटा आप इरेज कर सकते हैं। तो जो पेन ड्राइव है वो आपकी इसी तरह की Memory होती है, इरेजेबल जो प्रोग्रामेबल रीड ओनली Memory है, इसी का ही एग्जाम्पल है। तो यहाँ पे मैंने आपको ये बताया Memory के बारे में। अब वापस हम वहीं पे चलते हैं, ये मैंने आपको बता दिया था। अब हम देख लेते हैं स्टोरेज डिवाइस। पिछले video में मैंने आपको बताया था आईपीयू के बारे में, इनपुट प्रोसेस आउटपुट के बारे में, जिसमें हमने पढ़ा था स्टोरेज डिवाइस के बारे में। आज थोड़ा सा उसमें और पढ़ लेते हैं। तो मैंने आपको बताया था उस समय कि स्टोरेज जो डिवाइस है वो सेकेंडरी Memory का ही पार्ट है। अगर आप देखें तो पिछले डायग्राम में मैंने आपको बताया यहाँ पर टाइप्स ऑफ Memory के अंदर सेकेंडरी जो यहाँ पे दे रखा है, तो सेकेंडरी स्टोरेज है पूरा, यानी टू टाइप्स है, प्राइमरी और सेकेंडरी। तो जो भी आपके स्टोरेज डिवाइस होते हैं वो सारे के सारे आपके सेकेंडरी के अंदर आते हैं। तो यहाँ पे जो हार्ड डिस्क है, फ्लॉपी डिस्क है, डीवीडी है, पेन ड्राइव है, ये सारे आपके स्टोरेज हैं। तो यहाँ पे हम इसी को देख रहे हैं स्टोरेज डिवाइसेज में। तो Memory कार्ड फ़ोन में हम यूज़ करते हैं, स्टोरेज डिवाइस है। हार्ड डिस्क नॉर्मली सीपीयू के अंदर Computer में हम यूज़ करते हैं। इसके अलावा फ्लॉपी डिस्क है, आजकल आउट ऑफ डेट हो चुकी है ये। फ्लॉपी डिस्क इनका डेटा स्टोर करने के लिए यूज़ किया जाता था। पेन ड्राइव हम वर्तमान में यूज़ कर ही रहे हैं। ऑप्टिकल डिस्क यानी सीडी है। तो ये सारी सारी स्टोरेज डिवाइस हैं। अब देखिए evolution of memory storage device. Memory devices जो हैं, स्टोरेज डिवाइस जो हैं, उनको, उनका विकास कैसे हुआ था वो हम इस डायग्राम से समझ लेते हैं। तो सबसे पहले जो Memory डिवाइस यूज़ की गई थी डेटा को स्टोर करने के लिए, वो यूज़ की गई थी पंच कार्ड। ये है आपका पंच कार्ड। एक मिनट, ये आपका पंच कार्ड का यहाँ पे डायग्राम दे रखा है। पंच कार्ड क्या होता है, ये प्लास्टिक के और लकड़ी के इस तरह के फ्रेम्स होते थे जिनमें अलग अलग जगहों पर छोटे छोटे छेद होते थे और उन छेद के रूप में ही आपकी जो सूचना है वो स्टोर होती थी। जिस जगह पर वो सिग्नल आपके जा सकते थे जहाँ पर छेद है तो वो उसको वन मान लेता था, और जो नहीं जाते थे सिग्नल डेटा वहाँ पे ज़ीरो मान लेता था। तो ये पूरा कॉन्सेप्ट है जो आगे बाद में आगे क्लास में आपको बताऊंगा कि पंच कार्ड कैसे काम करता था, कैसे यूज़ में लेते थे। अभी सिर्फ हमें यहाँ पे ये देखना है कि जो पंच कार्ड है वो Memory कार्ड के तरह, के तरह डेटा को स्टोर करने के लिए यूज़ किया जाता था। सबसे पहले एडवेक Computer और एनीवेक Computer के अंदर इसका यूज़ किया गया था डेटा को स्टोर करने के लिए। अमेरिका में जनगणना की गई थी, वहाँ पे उस समय इसका यूज़ किया गया था पहली बार डेटा को स्टोर करने के लिए। इसके अलावा टैबलेटिंग मशीन है, उसमें भी हमने इसका यूज़ किया था। तो नेक्स्ट video जो मेरा हिस्ट्री से रिलेटेड है उसमें आपको बताऊंगा इसके बारे में थोड़ा सा कुछ और। तो ये पंच कार्ड Memory डिवाइस थी। इसके बाद आई फ्लॉपी डिस्क। तो फ्लॉपी डिस्क क्या है, बहुत अच्छी पॉपुलर हुई, लेकिन इसकी कमी थी कि एक तो इसमें बहुत कम डेटा स्टोर कर सकते हैं। सामान्यतः जो एक फ्लॉपी डिस्क है उसमें one point four four M B का डेटा हम स्टोर कर सकते हैं। तो एक एम बी आज के समय में देखें तो बहुत छोटी सी चीज़ है, पर उस समय इसका काफ़ी यूज़ हुआ था। इसके अलावा इसका साइड इफेक्ट वगैरह भी होते थे कि अगर आपने इसको धूप में रख दिया तो ये ख़राब हो जाती थी। इसके अलावा किसी चीज़ से दबा दिया या चुंबकीय मैग्नेटिक फील्ड में अगर आ गई तो भी ये ख़राब हो जाती थी। इसलिए आजकल इन दोनों का ही जो यूज़ है वो लगभग ख़त्म सा हो गया है। ना तो हम पंच कार्ड आजकल यूज़ करते हैं और ना ही हम फ्लॉपी डिस्क का यूज़ करते हैं। सीडी जो है, यहाँ पे सीडी जो भी स्टोरेज डिवाइस दे रखा है, सीडी आपकी कॉम्पैक्ट डिस्क है जो हम कहते हैं, या डीवीडी डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क, ये आपका डीवीडी डिजिटल video डिस्क भी इसको कहते हैं। डेटा को स्टोर करने के लिए इसका यूज़ कर सकते हैं। कई अलग अलग साइजों में आती है, लगभग इसमें अधिकतम पचास जी बी तक का डेटा हम स्टोर कर सकते हैं। साइज़ की डबल डेंसिटी की सीडी आती है मार्केट के अंदर, काफ़ी डेटा स्टोर कर सकते हैं। तो सामान्यतः जो सीडी आती है उसमें सात सौ एम बी तक का ही डेटा स्टोर होता है, लेकिन अगर आप डबल डेंसिटी की अगर आप लेते हैं डीवीडी तो उसमें लगभग पच्चीस से पचास जी बी तक का डेटा जो है आप उसमें स्टोर कर सकते हैं। वर्तमान में इनका यूज़ हो रहा है, लेकिन हालांकि इनका यूज़ जो है थोड़ा सा लिमिटेड हो गया है, क्योंकि लगभग ये साल भर तक चलती है, साल दो साल, उसके बाद थोड़ा सा स्क्रैच वगैरह आपने इसको पड़े इसमें तो ये ख़राब हो जाती है, तो इसलिए आजकल इनका यूज़ भी थोड़ा लिमिटेड हो गया है। इसके बाद में ना पेन ड्राइव है, तो पेन ड्राइव जो है वो सबसे बढ़िया लोकप्रिय वर्तमान में स्टोरेज डिवाइस है। इसमें हम आसानी से काफ़ी सारा डेटा स्टोर कर सकते हैं, पर साइज में थोड़ी बड़ी है ये, तो इसकी जगह पे इसके जो स्थान है वो आजकल Memory कार्ड ने ले लिया है।
Memory कार्ड दो तरह के आ रहे हैं, एक थोड़े बड़े साइज़ में, एक थोड़े छोटे साइज़ में। जो छोटे साइज़ वाले हैं इसको, अ, एस एस डी कार्ड भी कहते हैं, बहुत छोटे होते हैं, मोबाइल फ़ोन में आप इसको यूज़ करते हैं। तो इस तरह हमने देखा, अ, इसका एवोल्यूशन ऑफ, अ, Memory का कि Memory की स्टोरेज डिवाइस है वो किस तरह से डेवलप हुई। पहले आपके पंच कार्ड आए, बाद में फ्लॉपी डिस्क आए, उसके बाद C D D V D I, pen drive आई, और उसके बाद अभी वर्तमान में जो है आपके जो Memory कार्ड है वो काफ़ी पॉपुलर हैं, उनका यूज़ हो रहा है। अब हम देख बात कर लेते हैं वर्तमान में जो एडवांस टेक्नोलॉजी है और जो फ्यूचर की जो स्टोरेज डिवाइस है वो कौन सी है। वर्तमान में तो अभी काफ़ी पेन ड्राइव वगैरह काफ़ी यूज़ हो रहा है, Memory कार्ड यूज़ आ रहा है, लेकिन, अ, भविष्य में जो आपकी टेक्नोलॉजी यूज़ होगी वो क्लाउड स्टोरेज होगा। कहीं कहीं पे आज भी इसका यूज़ हो गया है कि आपने देखा होगा कि अगर आपको डेटा स्टोर करना है तो स्टोरेज डिवाइस में अगर आप सेव करते हैं डेटा, हार्ड डिस्क में स्टोर किया, पेन ड्राइव में, तो उसको आपको लेके साथ में जाना पड़ेगा। कहीं भी जा रहे हैं आप तो उसको लेके जाएंगे तभी डेटा आपके साथ जाएगा। पर आप चाह रहे हैं कि मैं कहीं पे भी हूँ, दुनिया के किसी भी कोने में हूँ, मेरा डेटा सेफ रहना चाहिए और कहीं से भी उसको एक्सेस किया जा सके, उसके लिए हम इसका यूज़ करते हैं क्लाउड स्टोरेज का। क्लाउड स्टोरेज ऐसी टेक्नो, टेक्निक है जिसमें काफ़ी सारा डेटा जो है वो इंटरनेट पर एक वेब सर्वर पर स्टोर कर दिया जाता है। तो वेब सर्वर क्या है, बड़ी-बड़ी कंपनी क्या है, क्या करती हैं, बहुत पावरफुल Computer के जो मेन फ्रेम Computer होती है उनको मैनेज करती है, उनका मेंटेनेंस करती है। आपका जो भी डेटा है इंटरनेट के द्वारा वहाँ पर स्टोर हो जाता है और उसको किसी भी तरीके पे किसी भी जगह पर आप आसानी से एक्सेस कर सकते हैं। आप ईमेल के द्वारा इसको यूज़ कर सकते हैं या गूगल में आपकी ड्राइव एक ऑप्शन होता है, वहाँ पे आप यूज़ कर सकते हैं, डेटा स्टोर कर सकते हैं। और आजकल तो जितने भी ऐप वगैरह आ रही हैं सबके अंदर क्लाउड स्टोरिंग, स्टोरेज का जो है फीचर आ रहा है, वहाँ पे आप अपना डेटा को स्टोर कर सकते हैं, आप उसमें पिक्चर स्टोर कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट नंबर अपने स्टोर कर सकते हैं, फाइल्स है, डॉक्यूमेंट है, म्यूज़िक है, वीडियोज़ है, ये सारी सारी जानकारी आप क्लाउड पर मतलब इंटरनेट पर सेव कर सकते हैं। इसके बाद हम देख लेते हैं Memory का मेजरमेंट। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि Memory को कैसे मेज़र किया जाए, कैसे नापा जाए। तो देखिए, Computer की जो Memory है इसको हम बिट और बाइट में नापते हैं। यानी अगर आपसे पूछा जाए कि Computer को किसमें मेज़र किया जाता है तो वो आपकी बिट या बाइट हो सकता है ऑप्शन। आप डेटा को बिट में स्टोर कर सकते हैं या बाइट में। कम डेटा है तो बिट कहलाएगा और ज़्यादा डेटा है तो वो बाइट कहलाएगा। Bit is the smallest unit of measurement. सबसे छोटी यूनिट जो होती है Computer के अंदर वो बिट होती है। आप ये जीरो या वन के रूप में डेटा यहाँ पे स्टोर कर सकते हैं।
जीरो वन का मतलब क्या है यहाँ पर, देखिए कोई भी जो सर्किट होता है, जैसे ये सर्किट है, इसमें सिग्नल जा रहा है या नहीं जा रहा, उसी पे पूरी टेक्नोलॉजी जो है डिपेंड करती है Computer की। तो अगर इसके अंदर सिग्नल जा रहा है तो इसका मतलब इसको मान लिया जाएगा ये वन है, सिग्नल जा रहा है मतलब वन, और सिग्नल नहीं जा रहा तो उसको मान लिया जाएगा जीरो। तो ऑन ऑफ कह सकते हैं हम इसको, ट्रू फॉल्स से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो Computer में जो भी डेटा है वो इलेक्ट्रॉनिक फॉर्मेट में स्टोर होता है, उसमें डेटा मतलब इलेक्ट्रिसिटी करंट जा रहा है या नहीं जा रहा, उसी पूरा टेक्नोलॉजी बेस्ड होती है। तो इसी को हम क्या कहते हैं, बिट कहते हैं। The smallest unit of measurement in computer is known as the bit. अगर आप एट बिट को मिला देते हैं तो पूरा आपका वन बाइट बन जाता है। तो अगर आपने एट बिट है और आपने इसको मिला के एक साथ बोला, जैसे अब मैं यहाँ पे एट बिट लिख देता हूँ तो ये एट बिट हो गई। तो पूरी जो एट बिट है ये इसको हम क्या बोलेंगे, बाइट बोलेंगे। तो एट बाइट मिलकर के वन बाइट बनती है। इसी तरह मान लीजिए आपने एक हज़ार चौबीस बाइट आपने ली तो उसको हम बोलेंगे वन के बी। वन के बी का मतलब वन किलो बाइट। इसी तरह एक हज़ार चौबीस अगर के बी है तो उसको हम बोलते हैं वन एम बी यानी वन मेगा बाइट। और इसी तरह एक हज़ार चौबीस अगर एम बी है तो उसको बोलेंगे वन जी बी यानी वन गीगा बाइट। और इसी तरह एक हज़ार चौबीस आपकी जी बी हो जाती है तो उसको बोलते हैं वन टेराबाइट। इस तरह से इसके अलावा और भी कई आगे कॉन्सेप्ट है जिनके लार्ज साइज के आधार पर, और बेसिकली आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग इतनी है, आपको याद रखना है एक के बी में कितनी बाइट होती है, एम बी में कितनी होती है, जी बी में कितनी होते हैं और टेराबाइट में कितनी होती है। तो एक बार रिपीट कर लेते हैं आज की क्लास में हमने क्या पढ़ा, उस पूरे को रिपीट कर लेते हैं। तो आज की क्लास में हमने पढ़ा था Computer Memory के बारे में कि Computer Memory क्या होती है, ये एक ऐसा तरीका है जिससे हम Computer में डेटा स्टोर कर सकते हैं, ठीक है। और कितने तरीके, कई तरीके से डेटा को स्टोर किया जा सकता है। हम RAM में, ROM में, हार्ड डिस्क में डेटा स्टोर कर सकते हैं, ये हमने पढ़ा। इसके बाद हमने पढ़ा टाइप ऑफ Memory, Computer की Memory के टाइप कितने हैं। तो टू टाइप्स की Memory होती है, Primary Memory और सेकेंडरी Memory. Primary Memory को ही Computer की मुख्य Memory कहा जाता है, इसके बिना आप Computer को ऑपरेट नहीं कर सकते। इसके अंदर दो Memory आती है, एक तो RAM और दूसरी ROM मैंने आपको पढ़ाई। और सेकेंडरी में आपको बताई मैंने आपका हार्ड डिस्क, फ्लॉपी डिस्क, ये आपकी सेकेंडरी Memory. ROM की बात करें तो इसकी फुल फॉर्म आपको याद रखनी है, रीड ओनली Memory. कंपनी द्वारा जो प्रोग्राम बनाए जाते हैं, डेटा डाला जाता है, वो आपके ROM के अंदर डाला जाता है। आप देख सकते हैं उसको कि आपकी मैन्युफैक्चर कंपनी कौन सी है, कब उसको Computer बनाया गया है, ठीक है। तो ये आप ROM read only memory. RAM random access memory, इसको वॉलेटाइल Memory भी कहते हैं। जो भी डेटा होता है उसमें टेम्प्रेरी रूप से डेटा इसमें स्टोर होता है। ये दोनों ही Memory जो है मदरबोर्ड पर होती है। स्टोरेज डिवाइस ये सेकेंडरी Memory का पार्ट है और इसका Computer में होना ज़रूरी नहीं है, लेकिन अगर आप डेटा स्टोर करना चाहते हैं तो आपको इसको लगाना पड़ेगा, यूज़ लेना पड़ेगा। तो ये आपकी स्टोरेज डिवाइस है, हार्ड डिस्क वगैरह। एवोल्यूशन में हमने देखा कि पहले पंच कार्ड यूज़ होता था, फ्लॉपी डिस्क आया, उसके बाद C D, D V D, pen drive और आपके एस डी कार्ड का यूज़ हुआ।
और वर्तमान में और फ्यूचर में है जो हम यूज़ करने वाले स्टोरेज डिवाइस की टेक्निक, वो है आपकी क्लाउड स्टोरेज। तो ये हमने वीडियोस देखे, उम्मीद है आपको video पसंद आया होगा। video देखने के लिए धन्यवाद, थैंक यू।